हेलो सुदेंस तो क्लास 10 में NCRT examiner से हम सॉल्फ करें थे चाक्टर नंबर 5 डाइस पिरियोडिक लासिफिकेशन और एलिमेंट्स जो की बोर्ड एक्जामेनिशन के लिए बहुत इंपोर्टेंट होता है तो बच्चो इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे कोशन नंबर 41 से उपर जो लिंक्स मिलेंगे वहाँ पर चैप्टर को पढ़ाया गया है और नीचे आपके जो लिंक्स मिलेंगे उसमें आपको NCRT examiner के हर एक कोशन को डिटेल में समझाया गया है तो प्लीज पेंड कॉमेंट चेक करिए जो और रीड मोर पर उस पर क्लिक करिए तो पूरा स स्टुनेंस के लिए बताया है और और जो ओल्ड स्टुडेंस अंको तो पता ही कि आसम को स्टाट करना है क्या कोशन नमबर 41 तो आईए बच्छों स्टाट करते हैं कोशन नमबर 41 चलिए बच्छों कोशन नमबर 41 में आपको बोलता है properties of elements are given below where would you locate the following elements in the periodic table okay तो आपको पर एक टेवल में उनकी position बतानी है तो ध्यान दो अगर आपको बच्छों किसी element की position बतानी है तो आपको group नमबर भी बताना पड़ेगा और period number भी बताना पड़ेगा ठीक है तो ध्यान रखेगा जब वो locate करने के लिए बोले किसी element को तो हमें group number भी बताना पड़ेगा और तो group number one and two respectively और अगर two से ज्यादा electrons है तो उसमें हम 10 add कर देते हैं तो हमें group number मिल जाता ही हम आपको दिखाते हैं यहाँ पर तो part A देखते है a soft metal stored under kerosene हमें कौन से metal को kerosene में रखा जाता है बच्चो sodium को सभी बच्चों को बता है है soft metal है kerosene में रखा जाता है ठीक है तो यहां पर जो answer आएगा बच्चों हम लोगों का वो आएगा क्या sodium ठीक है मैं सिंबल बना दे रहा हूं एंड इस सिंबल होता है किसका sodium का आप लोग इंग्लिश में भी लिख लिए जगा है है 11 होता है तो sodium का atomic number अगर 11 होता है तो इसका एलेक्रोनिक इंफिगरेशन होगा 2,8,1 अब ध्यान से चेक करिए बच्चों यहां पर पोजिशन में इसका जो पीरेड नमबर होगा चीक है इसका पीरेड नमबर जो होगा वो होगा 3 कैसे देगो के शेल के शेल में 2 एलेक्र इसले पीरेड नमबर कितना हो गया 3 हो गया और यहां पर गुरूप नमबर कितना हो जाएगा बच्चों अब इस तरीके से हमने इसका पीरेड नमबर गुरूप नमबर बता दिया अब पार बी को देखने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ बच्चों फॉस्वो क्या होता है आप क्लास 11 में पढ़ोगे जिनको नहीं पता है देख लें फॉस्फोरस इस वेरी रियक्टिव एलिमेंट ओके फॉस्फोरस बहुत ही हाइली रियक्टिव होता है इवन इतना ज्यादा रियक्टिव है कि जब 30 सब्सक्राइब तो सिर्फ 30 डिग्री टेंपरेचर पे ही बच्चो क्या होता है कि यह अपने इगनेशन टेंपरेचर पे पहुत जाता है इगनेट हो जाता है इगनेट मतलब आप इसमें समस्क्तियों की आग सी लग जाती है इसमें तो बच्चो यहीं बात हमने यहां पर लिखिए फॉस्फोरस इस हाइली रेक्टिव एंड स्पॉंट टीनिश्ली इस स्पॉंटेनि इस मतलब कुछ करने की जरुवत नहीं आपको अपने आप इसमें आग लगना शुरू हो जाएगी ऐसा आप समस्क्तों आग लगने का मतलब आपको कुछ लाइट वगरा दिखाई पड़ेगी ठीक है जैसे नो नॉमली लकडी जलती है कुछ उस तरीके से ठीक है एन इन इ बहुत जल्दी पानी गरम नहीं होता है ना तो बहुत जल्दी रखावा पानी 30 डिग्री तर नहीं पहुचेगा और फॉस्फोरस फ्रक्षित रहेगा इसलिए ध्यान रखिए फॉस्फोरस को किसमें स्टोर करते हैं हम वाटर में स्टोर करते हैं ठीक है तो ये एक बहुत इंपोर्टन बच्छों आपको नॉलेज मिला है शायद आपने कहीं क्लासेस वगरा में ना पढ़ाओ ठीक है और यह कुशन अगर एक्जाम में आ जाए तो फिर हमें समझ में नहीं आएगा अब आईए हम आपको दिखाते हैं कि पार्ट वी में बोल गया रहा है देखो एन इसका मतलब किसकी बात करी आ रही है फॉस्फोरस का सिंबल क्या होता है बता है यहां पर इसकी पोजीशन अगर हम बताएं तो पोजीशन में बच्छों सबसे पहले आपको क्या बताना पड़ेगा पीरिड नंबर चलिए फटा-फट बच्छों पीरिड नंबर कैसे का अटॉमिक नंबर 15 15 का एलेक्टरोने कंफिडरेशन सुरी डू गॉमा 8,5 अब यहां पर देखे बतो के शनल चल्ह एंचल तो टूटल अमबर अफ लेक्रॉन शेल्स कितना है और अगर आप ग्रूप की बात करें तो ग्रूप नमबर आब च्छों इसका कितना अब धिया यहाँ पर outer most shell में कितने electrons हैं five electrons balance electron कितने five electron अगर silence electron five electron हैं तो हमने आपको class में पढ़ाया है कि balance electron अगर one या two से जादा होते हैं तो हम group number निकालने के लिए number of balance electrons plus 10 कर देते हैं तो 5 में हम 10 add कर देंगे five plus 10 कितना हो तो यहां पर मैं आपको एक्जांपल की हेल्प से समझाता हूं कि यह वेलेबल वेलेंसी के लिए यहां पर एक्जांपल देते हैं अगर हम आपको बोलें बैचो कि यहां पर फॉस्फफोरस की वेलेंसी बताई यह तो बहुत इसली आप बता दो हूगे क्योंकि आपको क्लोरीन की विलंसी पता है कितनी होती है तो फॉस्फोरस की विलंसी यहां कितनी हो जाएगा इसे सबसे क्लोरीन की तो फॉस्फोरस की कितनी हो नहीं पड़ेगी फाइव इधर जाएगा चील के नीचे वन इधर आएगा तो यहां पर आप देखिए फॉस्फोरस वेरेबल वेलंसी शो कर रहा है यहां पसकी वेलंसी 3 है यहां पसकी वेलंसी 5 है बास समझ नहीं जब आप 11th क्लास म वेलंसी को शो करता है बासन महीं कि नहीं बट यह जो बच्चों देको वेरेबल वेलंसी वाला जो इस बात को आप लेंड कर लीजे कि फॉस्फोरस को वाटर के अंडर स्टोर किया जाता है बिकॉस यह बहुत ही रेक्टिव होता है ओक चलिए अब देखिए बच्चों यह होता है जिस एलिम्ट की वैसे फोर होती है उसको हम क्या बोलता है तटरा वैलनी तो बहुत ही फेश करण और पढर आपके बारे में आप पढ़ते हो और गाने के कि मेस्ट्री में तो यहां पर बच्चों शालिशन में आपका जो एलिमंट है वो क्या है, carbon है, बस मैं symbol बना दे रहा हूं, आप लिख लिए गा carbon, अब अगर बात करें इसकी position की, ठीक है students, तो यहां पर position या location की जो बात करें, तो period number कैसे निकालेंगे, period, period, number कैसे निकालेंगे, period number आएगा इसका, देखते हैं, carbon का, बच्छों, atomic number कितना होता है, 6 होता है तो carbon का अगर atomic number 6 होता है, तो 6 का electronic configuration करेंगे, 2,4, correct, तो 2,4, तो ध्यान से चेक करिए, यहां कितनी shells है, only 2 shells, देखो, K shell में 2 electron, L shell में 4, K shell, L shell, तो number of electron shells कितनी है, 2, इसलिए period number कितना हो जाएगा, 2, और यहां पर अगर हम लोग group number निकालें, तो group number कैसे निकालते हैं, ध्या जादा electron होते है, more than 2 electron, तो हम group number कैसे निकालते हैं, हम valence shell में क्या add कर देते हैं, 10 add कर देते हैं, 4 plus 10 कितना हो जाएगा, 14, तो carbon का group number 14, वैसे भी आप लोगों को पता है, ओके, तो इसको आप कर लीचे, नौ students, पार्ट दीद देखते हैं, बढ़ उससे पहले पार्ट है, इ इसको kerosene oil में रखा जाता है, आपको पता है, ठीक ना, लिकास बहुत जाता रियक्टिव होता है, अब बच्छों यह हो गया, potassium, मतलब sodium, और potassium, और potassium का atomic number कितना होता है, 19 होता है, 19 होता है, ठीक न, 19 का electronic information, 2, 8, 8, 1, तो इसका period number, देक हम short में लिखने हैं, आप इसका period number कित दोनों ही बताएगा, exam में ठीक है, sodium, और करके, potassium, दोनों की information दीजेगा, अब देखे, part D, कह रहा है, an element which is an inert gas, which is an inert gas with atomic number 2, तो इनर्ट गैस बच्छों कौन से ग्रूप में आता है, बताए, ग्रूप नमबर 18 में देखे, helium, ठीक है, neon, organ, krypton, ठीक है, xenon और redon, ठीक है, तो हीना, नीना, और करीना का जिरॉक सरंगीन, यहां आपको क्लास में बता है, अब यहां पे खास बात देखे, इस ग्रूप नमबर 18 में, जो इनर्ट गैसे इस में, atomic number 2 किसका होता है, helium का, और ध्यान रखिये, students, यह question तो exam में आना ही आना है, मतलब बहुत important question है, कि जिसका atomic number कितना है, 2 है, 2 है, इस में, खास बात किया होती, देखे, जड़ा, इस में, खास बात ही होती, सबसे पहले तोम पिचान के भी, helium ए, helium, answer में, okay, क्योंकि अटामिक नमर से पिचान के, atomic number 2 होता है, अब अगर पीर नमर, पीर नमर मतलब पीर नमर मतलब पीर नमर, मतलब पीर नमर देखते हैं, पीरिट नमर के लिए हमने क्या किया, helium का electronic configuration किया, okay, तो helium का electronic configuration करोगे, तो 2 आएगा, अब ध्यान से चेक करिये बच्छों, 2, तो यहाँ number of shells कितनी, only one shell है, that is, केशल, केशल में, तो इसका period number, तो number of electron shells से बता चलता है, तो period number तो इसका one हो गया, कोई दिक होने हैं, तो यहाँ तो आप्टर मोशल में कितनी, only two, तो कोई बच्चे इसका group number two लिख सकते हैं, wrong हो जाएगा, हमने आपको ग्लास में specially पढ़ा है, जब भी आपको atomic number कितना दे दे तो वह helium होता है, और यह exceptional case है, यहाँ पर आपको group number two नहीं बताना है, आपको group number 18 बताना corrosion resistance by the process of anodizing, बच्चो देखिए, anodizing एक ऐसा process होता है, मैं आपको short में थोड़ा सा बता देता हूं, बहुत डिटील में आपके syllabus में है नहीं, बढ़ यहाँ कोक्षिन आ गया, तो ध्यान से क्रोचो अनोडाइजिंग क्या होता है, अनोडाइजिंग में, यह देखिए यह और यहां पर हम इलेक्रोला एक समय क्या होड़ा है, यहां पर हम यह देखिए बहरा हम यह पर ऐनोड़ पे कोई दूसरा एलिमेंट रग दिन गे जिस एलिमेंट के उपर हमें गया चाहिए आपके तागे इस कोश्चन को आप अनाम से कर लें तो यह कौन सी लियर आ गई बच्चो बता है यह ऑक्साइट की लेर एल्टू ओथ्री ऐल्मोनियम के ऑक्साइट की लेर आ गई दूसरे एल्मेंट के उपर तो अब जो दूसरा एल्मेंट है बच्चो वह सुरक्षित हो ज जायेगा ना तो वह more aggressive हो जाएगा मतलब मजबूत हो जाएगा उस पर खरोच नहीं लगेगा जैसे खरोच नहीं लग जाती है हम कुछ मानलो कुछ हम आईरन का रोड लेके जा रहे हैं और ऐसे बोड में लड़ गया तो बोड में ऐसे लड़ गया अगर तो यहां पर ऐसे बचाना चाहते हैं इसको लंबे टाइम तक यह उरक्षित रहे तो उसके उपर ऐलमूनियम ऑक्साइट का लेयर आना जरूरी है प्लस क्या होता है ध्यान दीजिए बच्छों यह जो elements है कुछ-कुछ उसके उपर पेंट करते हैं तो पेंट अच्छे से हो नहीं पाता है प सब्सक्राइब अगरा भी सॉलिशन मिक्स कर देते हैं तो वो सब हमें नहीं करना है तो आप यह देख सकते हो कि इसके उपर ऐसा कलर भी मंचाहाम ला सकते हैं तो समझ गया होगा आशा करते हैं आप अनुडाइजिंग प्रसेस में क्या करते हैं मेंली जो भी element है उसके इस अलमुनियम का नाम क्या है इस एलमुनियम का नाम क्या है इलमुनियम है तो यहां पर बच्चो आंसर में जो हमारा का element है वो क्या हो जाएगा ऐल्मुनियम एल्मुनियम का सिंबॉल क्या होता है capital A small L बाकी नाम आप लोग पूरा लिख लिए गाल मुनियम और पीरिट नंबर जो होगा इसका पीरिट नंबर कैसे निकालेंगे ऐल्मुनियम का अटॉमिक नंबर क्या होता है इस थर्टी नोटा यह तो सबको पता है ठीक है तो थर्टीन में इलेक्रोनिक इन्फिगरीशन करोगे तो टू कॉमा एट कॉमा थी अप्र देखिया यह तो पीरिट नंबर कितना हो गया तो पीरिट नंबर कितना हो गया थर्टी ओके कर लीचे देखिया थर्टी नंबर कितना है इसका सेकेंड है ठीक है